अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूँगा आप सब अच्छे होंगे। इस वीडियो में फीडबैक शेयर करूँगा visit visa extension को लेके जो लोगों से मुझे मिला है वो। तो वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। jawazat ने अभी तक कुछ नहीं बोला है कि जिनका भी visa extension को लेके इशू हो रहा, ये इशू कब तक सॉल्व हो जाएगा। यानी jawazat का वीज़ा ना एक्सटेंड करना ये कोई टेक्निकल प्रॉब्लम नहीं है। इससे पहले के वीडियो में भी मैंने आप लोग को बताया है। लगभग अभी हज के समय तक ये इशू होगा, हज के बाद लोगों को रिलैक्स मिल सकता है। और ऐसा नहीं है कि कोई पार्टिकुलर एक ही कंट्री के लोगों को family visit visa extension को लेके इशू हो रहा। दुनिया भर के जितने भी गैर मुल्की लोग हैं saudi arabia में, सबके साथ सेम प्रॉब्लम है, चाहे वो कोई भी कंट्री का हो। अब देखते हैं हज के बाद ये ये प्रॉब्लम ख़त्म होता है या नहीं होता है। अब हम बात करते हैं कि आखिर family visit visa को हम एक्सटेंड कैसे कराएं। तो देखिए, मैंने इससे पहले कई वीडियोज़ आप लोगों को शेयर किया है। ये प्लेलिस्ट में अगर आप जाके देखेंगे family visit visa का, तो इसमें जितना भी वीडियो है, ये सारे वीडियो में मैंने आपको वो सारे प्रोसेस बताए हैं कि कैसे आप एक्सटेंड कर सकते हो। एक बार फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अभी ऑप्शन है एक ही आपके पास, अगर आप अपना फैमिली मेम्बर को रखना चाहते हैं, कोई थर्ड कंट्री से एग्ज़िट री एंट्री करवाना पड़ेगा, या फिर आप अपना खुद का कंट्री में उनको भेजो, फिर बुला लो, 90 डेज़ का extension मिल जाएगा। तो दूसरा कोई और कंट्री अगर आप भेजना चाहते हैं, इसके लिए दो ऑप्शन मैंने आप लोग को बताया था, बहरीन और जॉर्डन का, जिसका मुझे फीडबैक जो है काफ़ी सही मिला लोगों से। मैंने ही कॉन्टैक्ट डिटेल भी शेयर किया था ऑफिस वालों का। अगर आप में से किसी को चाहिए मैं अभी भी शेयर कर सकता हूँ। तो उनका जो फीडबैक है मैं वो बता देता हूँ। और जो मुझसे सवाल पूछ रहे थे कुछ लोग कि सिर्फ फैमिली को भेजना सही रहेगा या नहीं सेफ्टी पर्पज़ से, या उनके साथ में हस्बैंड को भी जाना चाहिए, क्योंकि अभी खर्चा बढ़ गया है। पहले क्या हो रहा था, बहरीन भेज रहे थे, ऑन अराइवल वीज़ा मिल जा रहा था, पचास रियाल का ऑन अराइवल वीज़ा का चार्ज लगता है, तो इसमें उतना प्रॉब्लम होता नहीं था। अभी क्या दिक्कत हो रहा है, बहरीन का वीज़ा अगर आप खुद से अप्लाई करोगे लगभग 90 रियाल 100 रियाल तक खर्चा हो रहा, लेकिन वो वीज़ा आपको तुरंत मिल नहीं रहा। अभी पंद्रह दिन, दस दिन, एक महीना तक टाइम लग जा रहा। हालांकि लास्ट वीक कुछ लोगों को तुरंत ही मिल जा रहा था, किसी को सेम डे मिल जा रहा था, किसी को एक दो दिन तीन दिन के अंदर मिल जा रहा था, ये खुद से अप्लाई करने के लिए। अगर आप यही चीज़ एजेंट से लेते हो तो फिर वो आपको तीन सौ, साढ़े तीन सौ, कोई एजेंट चार सौ, जो जितना सक रहा उतना लूट रहा लोगों से। तो अब अगर फैमिली के साथ में आप भी जाओगे तो आपका खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अगर आप खर्चा को कम करना चाहते हैं तो जाहिर सी बात है आपका फैमिली मेम्बर को ही आपको भेजना पड़ेगा, आप साथ में नहीं जा सकते। तो बहरीन का जो एग्ज़िट री एंट्री प्रोसेस है ये बहुत आसान है, बहुत स्मूथ है। तो बहरीन के थ्रू अगर आप एग्ज़िट री एंट्री करवाना चाहते हैं अपना फैमिली मेम्बर को, तो आप अगर नहीं भी जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए।
क्योंकि जब हमने मेरे दोस्त का फैमिली को कराया उस समय मैं भी उनके साथ में गया था, उनकी वाइफ और उनके बच्चे को सिर्फ भेजा हमने, हम लोग साथ में नहीं गए थे। और ज़्यादा लेट भी नहीं हुआ, 45 मिनट 45 मिनट के लमसम में वो लेके गए, बहरीन क्रॉस करके यू टर्न लेके आ गए। सिर्फ वो अपना गाड़ी में लेके जाते हैं, बॉर्डर क्रॉस करके यू टर्न लेके saudi arabia इंटर कर जाते हैं, वो वहाँ पे रुकते नहीं हैं, तो इसलिए कोई दिक्कत होता नहीं है। और मेरे ख्याल से होना भी नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो रूल्स रेगुलेशन है वो अपने कंट्री के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छा है। क्योंकि यहाँ पे गलत चीज़ बहुत कम होता है, आपको भी पता है। इंडिया में हम लोग डरते हैं कि अनजान लोग के साथ में अगर गाड़ी में अपना फैमिली को भेज देंगे कहीं वो लेके भाग ना जाए, तो ये सब चीज़ यहाँ पे नहीं होता है। यहाँ का रूल रेगुलेशन बहुत स्ट्रिक्ट है। और सेफ्टी पर्पज़ से आप लोग क्या कर सकते हो, जो भी गाड़ी में आप भेज रहे हैं वो गाड़ी का नंबर प्लेट का फ़ोटो ले लो, सिंपल। ये चीज़ हम लोगों ने भी किया था। तो जिनको भी खर्चा को बचाना है आप अपना फैमिली को भी भेज सकते हो, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके अलावा मैंने कई बार बताया आपको कि गाड़ी में उनका 4 सीट का कैपेसिटी है, तो सिर्फ आपका वाइफ अगर है तो और भी लोगों से बात करिए, कमेंट करके उनसे पूछिए, कांटेक्ट करिए लोगों से। अगर और भी किसी को कराना है, सेम वीक में उनका extension कराना है, तो आप उनसे कांटेक्ट करके एक साथ में भेजिए। इससे आपका खर्चा भी आपस में डिवाइड हो जाएगा और आपकी फैमिली भी जो है ना कंफर्टेबल फील करेंगे, नर्वस नहीं होंगे। ये तो मैंने बताया बहरीन की। अगर जॉर्डन की बात करें तो जॉर्डन ऑफिस वालों का भी सर्विस अच्छा है, अभी तक यही फीडबैक मिला है। jordan border में तो आधे घंटे के अंदर अंदर एग्जिट री एंट्री करवा दे रहे हो लोग, क्योंकि उधर रश कम है। बहरीन ये थोड़ा बिजी रूट है, इधर रश ज़्यादा है, लेकिन दोनों साइड कंफर्टेबल है। बाकी और भी जो बॉर्डर है उसका मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन बहरीन और जॉर्डन के थ्रू अगर कोई अपना फैमिली मेम्बर का एग्जिट री एंट्री करवाना चाहते हैं, मुझे इंस्टाग्राम में आप मैसेज करिए, मैं ऑफिस का कार्ड डिटेल दे दूंगा, आप उनसे खुद बात कर लेना। और एक चीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, इंस्टाग्राम में जो भी मुझे मैसेज कर रहे हैं प्लीज़ आप पूरा मैसेज लिखिएगा। कुछ लोग ऑडियो मैसेज करते हैं, डायरेक्ट कॉल करने लगते हैं, ये मत करिएगा। आप टेक्स्ट मैसेज करिए मुझे, जो भी आपका प्रॉब्लम है उसको पूरा लिखिए। तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।